सर्वव्यापी हे जनार्दन, कारण स्वरूप जो प्रधान प्राकृत है वही इस जगत की योनि है। इसके तीन भेद हैं, सत्य, रज और तम। इस त्रिगुणमयी प्रकृति से ही ये विश्व ब्रह्मांड उत्पन्न हुआ है। इसका कारणभूत जो सांख्य प्राकृत है उसे विद्वान पुरुष आपका ही स्वरूप बताते हैं। हे विष्णु, उसके रूप में आप ही परिमाण को प्राप्त होकर उसके अधिष्ठाता बने रहते हैं। उस घोर महान महतत्व से महान समष्टिभूत अहंकार प्रकट हुआ। हे जगन्नाथ, आदिकाल में प्रकट हुआ वो महातत्व वैसा अहंकार आत्मक परिमाण आप ही हैं। हे प्रभु, हे देव, अहंकार से तन्मात्र नामक महान कारण उत्पन्न हुए, जिनसे पंच महाभूतों का प्रकट हुआ है। हे जगतपते, इस जगत में जो वे पांचों महाभूत हैं उन्हें आप ही सर्वेश्वर का स्वरूप बताते हैं। इनके नाम ये हैं। हे पृथ्वी, वायु, आकाश, जल और पांचवा भूत अग्नि। हे देव, नेत्र, नासिका, त्वचा, रसना और कान, ये पांच ज्ञान इंद्रियां हैं। इन्हीं के साथ छठा मन है जो उन इंद्रियों को विभिन्न विषयों में जानने के लिए प्रेरित करता है। हे जनार्दन, वाक आदि पांच कामों इंद्रियां और हैं। हे जगन्नाथ, हे हरे, अपने मन को संयम में रखने वाले आप परमात्मा ही उन सब इंद्रियों को अपने अपने विषयों में नियुक्त करते हैं। हे देवोशर, आप ही योग इंद्रियां मार्ग की स्थापना करते हैं। जब आप रजोगुण से संयुक्त हुए तब अपने समस्त प्राणियों की सृष्टि की। जब आप सत्य गुण से युक्त होते हैं तब तीनों लोक का पालन करते हैं और जब आप तमोगुण से आकृष्ट होते हैं तब जगत का संहार करते हैं। इस प्रकार आप नियता आत्मा परमेश्वर तीनों ही गुणों से युक्त होकर अपनी त्रिवृद्ध ऐश्वर्य शक्ति को साथ रखते हुए सृष्टि रक्षा और संहार के कार्य में सदा संलग्न रहते हैं। हे माधव, हे जगत गुरु, आप प्राणियों के अंतःकरण में स्थित होकर उनके उपभोग के लिए इंद्रियों को विषय में लगाते हैं। इसलिए संपूर्ण भूतों में आप ही समस्त भोगों से संपन्न हैं। हे प्रभु, सृष्टि काल में आप ही ब्रह्मा हैं, पालन काल में विष्णु कहलाते हैं तथा संहार काल में रुद्र नाम धारण करते हैं।
हे भगवन, इस प्रकार आप तीन धाम वाले हैं। हे हरे, हे देव, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, मन, बुद्धि और अहंकार, ये सर्वत्र उपलब्ध होने वाली आठ विभिन्न भिन्न प्रकृतियां आपकी ही हैं। आप सहस्त्रों मस्तकों से सुशोभित विराट पुरुष हैं। आपके सहस्त्रों नेत्र और सहस्त्रों पैर हैं। धारण करने वाली भुजाएं भी सहस्त्रों ही हैं। आपकी सभी वस्तुएं सहस्त्रों की संख्या में सुशोभित होती हैं। आपके सहस्त्रों रूप हैं और आप ही स्वर्ग लोक के अधिपति इंद्र हैं। सातों द्वीप और समुद्रों से युक्त इस सारी पृथ्वी को व्याप्त करके आप सूक्ष्म एवं सर्वव्यापी होकर इस ब्रह्मांड से दस अंगुल ऊपर उठे हुए हैं। जो हुआ है और जो होने वाला है वो ये संपूर्ण जगत आप ही हैं। हे जनार्दन, आपसे ही विराट और सम्राट विराट के अधिष्ठाता पुरुष की उत्पत्ति हुई है। हे पुराण आत्मन, हे जगन्नाथ, आपके मुख से यजन याजन आदि छह कर्मों में सदा तत्पर रहने वाला लोक रक्षक ब्राह्मण प्रकट हुआ है। हे विष्णु, आपकी भुजाओं से रक्षा कर्म में रत रहने वाले क्षत्रिय की, दोनों जांघों से वैश्य की और पैरों से शूद्र की उत्पत्ति बताई गई है। हे जगदीश्वर, हे जनार्दन, इस प्रकार चारों वर्ण आपके शरीर से प्रकट हुए हैं। हे देवोशर, आपके मन से समस्त प्राणियों को सुख देने वाले अमित कांतिमान शीत रश्मि चंद्रमा की उत्पत्ति हुई है। आपके नेत्र से समस्त प्राणियों के नेत्र स्वरूप वे भानुमान अंशुमाली सूर्य उत्पन्न हुए हैं, जिनकी प्रभा से सारा जगत प्रकाशित होता है। आपके मुख से इंद्र और अग्नि तथा प्राण से वायु देव का प्रकट हुआ है। हे देव, हे जनार्दन, आपकी नाभि से अंतरिक्ष प्रकट हुआ। हे गोपते, आपके मस्तक से महाघोर धूर्लोक का आविर्भाव हुआ है। हे जगतपते, आपके पैरों से पृथ्वी और कानों से दिशाएं उत्पन्न हुई है। इस प्रकार संपूर्ण जगत की सृष्टि करके आप सबको व्याप्त करके स्थित हैं। हे केशव, इन संपूर्ण लोकों में व्याप्त होकर आप सर्वत्र विराजमान हैं। इसलिए विष धातु को व्याप्त रूप अर्थ का दर्शन होने से आप विष्णु नाम धारण करते हैं।
भूत, वर्तमान और भविष्य के स्वामी हे विष्णुदेव, जल को नार कहते हैं। उस नार के आप आदिकाल से ही अयन हैं, इसलिए नारायण कहलाते हैं। हे देव, आप प्राणियों के पाप ताप का हरण करते हैं, इसलिए हरि कहलाते हैं। हे देव, आप सदा सबका सम कल्याण करते हैं, इसलिए शंकर नाम से प्रसिद्ध हुए हैं। बृहत तथा वर्धनशील होने के कारण आपको ब्रह्म कहते हैं। मधु नाम है इंद्रियों का, उनका दमन करने के कारण आपका मधुसूदन कहलाते हैं। हे केशव, हे विष्णु, हृषि कहलाते हैं। इंद्रियों को आपने इनके ईश स्वामी अथवा प्रेरक हैं, इसलिए देवताओं में हृषिकेश नाम से विख्यात हैं। का ये ब्रह्मा जी का नाम है और मैं समस्त देहधारियों को ईश हूँ। हम दोनों आपके शरीर से उत्पन्न हुए हैं, इसलिए आप केशव नाम धारण करते हैं। हे हरे, माँ कहते हैं विद्या को, आप उसके धो ईश्वर या स्वामी हैं, इसलिए माधव नाम से प्रसिद्ध हैं। धो शब्द का स्वामी वाचक है। हे देव, ये वाणी गौ नाम से प्रसिद्ध है, उसे आप जानते हैं, इसलिए मुनि लोग आपको गोविंद कहते हैं। श्रेष्ठ मुनियों ने तीन वेदों में त्रि नाम दिया है। आप इन तीनों क्रांत व्याप्त करके स्थित हैं, इसलिए त्रिविक्रम नाम से विख्यात हुए हैं। आप सूक्ष्म या लघु होने से वामन नाम धारण करते हैं। आपके वामन नाम से प्रसिद्ध होने का यही हेतु है। आप मनन करने से मुनि हैं और यम का पालन करने से यति कहलाते हैं। अतः आप तपस्या करते हैं, इसलिए तपस्वी नाम से प्रसिद्ध हैं। हे हरे, संपूर्ण भूत आप में निवास करते हैं, इसलिए आप भूतवास कहलाते हैं। हे हरे, आप संपूर्ण भूतों के ईश हैं, इसलिए ईश्वर कहलाते हैं। हे प्रभु, आप समस्त वेदों में प्रणव और संपूर्ण छंदों में गायत्री हैं। आप अक्षरों में आकार हैं, वर्णों के आश्रित रहने वाले स्फोट हैं। रुद्रों में मैं आथार्थ शंकर हैं और वासुओं में आप पावक हैं। आप वृक्ष जातियों में अश्वत्थम हैं, समस्त लोकों के गुरु ब्रह्मा हैं। श्रेष्ठ पर्वतों में मेरु और देवर्षिद में नारद हैं। आप दानवों में दैत्य नंदन भगवत वत्स प्रहलाद हैं। समस्त सर्पों में आप ही वासुकी हैं। समस्त गुहाकों में धनदाता कुबेर हैं। जल जंतुओं के राजा वरुण और त्रिपथ गामिनी गंगा भी आप ही हैं। आप समस्त भूतों के आदि मध्य और अंत हैं। आपसे इस विश्व का प्रादुर्भाव हुआ है और अंत में सारा जगत आप में ही विलीन हो जाता है। हे जनार्दन, हे देव, मैं ही आप सर्वव्यापी देवता हैं और आप ही मैं हूँ। हे जगतपति, शब्द और अर्थ से हम दोनों में कोई अंतर नहीं है। हे गोविंद, लोक में जो आपके महान नाम हैं वही मेरे भी नाम हैं, इसमें अन्यथा विचार नहीं करना चाहिए। हे जगन्नाथ, हे गोपते, आपकी जो उपासना है वही मेरी भी है। हे देवोशर, जो आपसे द्वेष करता है वो मुझसे भी द्वेष करता है, इसमें संशय नहीं है। हे देव, आपका ये विस्तार मैं हूँ, अतः आपकी ही भांति मैं भी संपूर्ण भूतों का अधिपति कहलाता हूँ। हे देव, हे हरे, ऐसी कोई वस्तु नहीं है जो आपके बिना या आपसे रहित हो। हे जगतपते, हे देवर्षि, जो कुछ था, जो है और जो भविष्य में होने वाला है वो सब आप ही हैं। ऐसी कोई भी वस्तु नहीं है जो आपसे रहित हो। हे प्रभु, देवता सदा आपके निजी गुणों का बखान करके आपकी स्तुति करते हैं। हे भगवान, आप ही नित्य निरंतर ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद हैं। भूत भावन देव, मैं अधिक क्या कहूँ, आप ही सब कुछ हैं। हे देव, हे विष्णु, हे माधव, हे केशव, आपको सब प्रकार से नमस्कार है। हे सर्व आत्मन, मैं आपको नमस्कार करता हूँ। हे हरे, आपको सदा ही नमस्कार है। आप पद्मनाभ हैं, आपको नमस्कार है। हे ईश्वर, मैं आपकी वंदना करता हूँ। इस प्रकार श्री महाभारत के खिल भाग हरिवंश के अंतर्गत भविष्य पर्व में कैलाश यात्रा के प्रसंग में शिवकृत्य विष्णु की स्तुति विषयक अट्ठासीवां अध्याय पूरा हुआ। नवासीवां अध्याय भगवान शंकर का ऋषियों को श्री कृष्ण तत्व का उपदेश देना। वैश्यापन जी कहते हैं, हे जन्मेजय, देव देवर्षि श्री कृष्ण से ऐसा कहकर भगवान शिव ने पुनः मुनियों से कहा, हे ब्राह्मणों, जो भक्त जन यहाँ श्री हरि का दर्शन करने के लिए आए हैं, वे सब ये जान लें, ये श्री कृष्ण ही परम वस्तु हैं। तुम लोगों के लिए इनसे बढ़कर और कोई दूसरी वस्तु नहीं है।
यही तुम्हारी तपस्या के सर्वोत्तम फल हैं। इस बात को तुम लोग अच्छी तरह जान लो। हे विप्रगण, सदा एकाग्रचित होकर नित्य निरंतर इन्हीं श्री कृष्ण का ध्यान करना चाहिए। यही तुम्हारे परम कल्याण हैं और यही तुम्हारे परम धन हैं। यही तुम्हारे जन्म और जीवन की सफलता है। यही तुम्हारी तपस्या के फल हैं। यही तुम्हारे पुण्यों के भंडार हैं और यही तुम्हारे sanatan dharma हैं। यही तुम्हें मोक्ष देने वाले हैं और यही गंतव्य मार्ग बताए गए हैं। यही साक्षात पुण्यदायक और यही तुम्हारे सत्कर्मों के फल हैं। ब्रह्मवादी विद्वान सदा इनकी ही प्रशंसा करते हैं। यही तीनों वेदों की गति आश्रय हैं। हे ब्राह्मणों, ब्रह्मवेता पुरुष सदा इनकी ही प्राप्ति के लिए प्रार्थना करते हैं। सांख्य और योग का आश्रय लेने वाले विद्वान इन्हीं के गुण गाते हैं। वेदवादी विद्वानों ने इन्हीं को ब्रह्मवेताओं का मार्ग बताया है। हे विप्रों, तुम सदा ऐसा ही जानो, इसमें विचार करने की कोई आवश्यकता नहीं है। सत्य गुण का आश्रय लेने वाले तुम जैसे भक्तों को सदा एकमात्र श्री हरि का ही चिंतन करना चाहिए। संसार में सर्वव्यापी नारायण से बढ़कर दूसरा कोई देवता नहीं है। हे ब्राह्मणों, तुम सदा ओम का जप और भगवान केशव का ध्यान किया करो। ऐसा करने से तुम्हें परम कल्याण की प्राप्ति होगी, इसमें संशय नहीं है। इस प्रकार ध्यान करने पर साक्षात श्री हरि तुम लोगों पर प्रसन्न होंगे। ये भगवान विष्णु तुम्हारे संसार बंधन का दृढ़ता पूर्वक नाश कर डालेंगे। हे ब्राह्मणों, यदि भगवान अच्युत को प्राप्त करने की इच्छा हो तो सदा ही इन श्री हरि का ध्यान करो। ये ही तुम्हारे गुरु हैं। ये संसार बंधन का विस्तार करने वाली मूल अविद्या का नाश कर डालेंगे। अतः तुम लोग ब्रह्म, विष्णु, शिव रूप त्रिविध शरीर धारण करने वाले श्री हरि का सदा स्मरण एवं कीर्तन किया करो। हे ब्राह्मणों, तुम लोग सदा यंत्र पूर्वक मन का संयम करो। हे तपोधनी, संयम से अंतःकरण शुद्ध हो जाने पर भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं। हे ब्राह्मणों, तुम संपूर्ण यंत्र से मेरा चिंतन करके फिर केशव का ज्ञान प्राप्त करो।
इन उपायस्य देव श्री हरि में सदा ही मैं उपायस्य माना गया हूँ। हे विप्रगण, ये मैंने भगवान की प्राप्ति का उपाय बताया है, इसमें संदेह नहीं है। ये भगवान माया के अधिपत हैं। तुम सब लोग इन पापहारी श्री हरि की प्राप्ति के लिए सदा प्रयत्न किया करो। हे विप्रवरों, जिस प्रकार से यंत्र करने पर तुम्हारी सारी बुद्धि शुद्ध हो जाए और जिससे भगवान प्रसन्न हो जाएं, वैसा करो। वैश्यापन जी कहते हैं, हे जन्मेजय, भगवान शंकर के ऐसा कहने पर उन समस्त पुण्यशील मुनियों ने यथावत रूप से उनके उपदेश को ग्रहण किया और अपने मन से संशय को निकाल दिया। उन ब्राह्मणों ने हाथ जोड़कर महादेव जी से कहा, हे भगवान, आपने जैसा कहा है ऐसी ही बात है। हमारा सारा संशय नष्ट हो गया और हमने वैसा ही सिद्धांत स्वीकार कर लिया। हे प्रभु, हम इसलिए आज आपके निवास स्थान पर आए हैं। आप दोनों के समागम से यहाँ हमारा सारा महान मोह नष्ट हो गया। हे देवोशर, आप जैसा कहते हैं वैसा करने से हमारा परम कल्याण होगा। आप भगवान रुद्र ने जैसा कहा है उसके अनुसार हम सदा श्री हरि की प्राप्ति के लिए यंत्र करते रहेंगे। ऐसा कहकर उन प्रसन्न हुए मुनियों ने श्री केशव हरि को प्रणाम किया। इस प्रकार श्री महाभारत के खिल भाग हरिवंश के अंतर्गत भविष्य पर्व में कैलाश यात्रा के प्रसंग में भगवान शिव का ऋषियों को उपदेश विषयक नवासीवां अध्याय पूरा हुआ। नब्बेवां अध्याय भगवान शंकर द्वारा श्री कृष्ण की स्तुति और श्री कृष्ण का कैलाश से बद्रिका आश्रम में लौटना। वैश्यापन जी कहते हैं, हे जन्मेजय, तदनंतर भगवान रुद्र सबको विस्मय में डालते हुए से सर्वव्यापी जगदीश्वर श्री हरि की शास्त्रों द्वारा स्तुति करने को उद्यत हुए। उन्होंने उस समय मुनियों को सुनते हुए अर्थयुक्त वाणी द्वारा इस प्रकार स्तुति आरंभ की। महेश्वर बोले, आप परम बुद्धिमान भगवान वासुदेव को नमस्कार है। हे अच्युत, हे देव, जिनके प्रकाश से ये सारा जगत सदा प्रकाशित होता है, उन सूर्य स्वरूप सदा भगवान को नित्य बारंबार नमस्कार है। हे देव, जो शीतल रश्मि भगवान चंद्रमा इन संपूर्ण लोकों को शीतलता प्रदान करते हैं, उन सोम स्वरूप आप श्री हरि को नित्य नमस्कार है।
नमस्कार है। हे देव, हे हरे, जो एकमात्र विश्व आत्मा भूत भावन भगवान समस्त प्रजा को तृप्त प्रदान करते हैं, उन सर्व रूप और वाणी स्वरूप आपको बारंबार नमस्कार है। जो सदा अपने हाथ से कुश चीर आदि धारण करते हैं तथा उन्होंने संपूर्ण वेदों को धारण किया है, वह ब्रह्मा आप ही हैं, आपको नमस्कार है। जो वृक्ष दृष्टा भगवान संहार काल में सदा लोकों का संहार करते हैं, वह आप ही हैं। आप क्रोध रूप, विकराल रूप तथा रुद्र स्वरूप हैं, आपको नमस्कार है। जो सृष्टि काल में सृष्टा बनकर समस्त प्राणियों को प्राण दान करते हैं, उन अजन्मा विश्व सृष्टा विधाता आप भगवान विष्णु को नमस्कार है। हे देव देवसर, जो आदि में मूल प्राकृत रूप हैं और गुणों में क्षोभ होने पर क्रमशः पंच महाभूतों का उत्पादक होता है, उन प्राधान स्वरूप आपको बारंबार नमस्कार है। प्राणियों के पापों को अपहरण करने वाले हे हरे, आप पृथ्वी में गंध रूप से स्थित हैं। आप दृढ़ हैं, दृढ़ रूपधारी हैं तथा गंध स्वरूप हैं, आपको नमस्कार है। जो प्राणियों को सुख देने के लिए सर्वत्र जल में रस रूप से निवास करते हैं, उन विश्व रूपधारी रस स्वरूप आपको बारंबार नमस्कार है। हे देव, हे जगन्नाथ, जो तेज से सूर्य तुल्य किरणों से प्रकाशित तथा सदा ही सभी जीवों का हित करने वाले हैं, उन भास्कर रूप आपको नमस्कार है। हे हरे, जहाँ वायु का स्पर्श नामक गुण शीत उष्ण एवं सुख दुख प्रदान करने वाला है, वहाँ उस गुण के आश्रयभूत वायु आपके ही स्वरूप हैं।